नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम सीटेट एग्जाम 2021 के लिए सामाजिक अध्ययन के 30 महत्वपूर्ण प्रश्न देखेंगे, जो कि आपके सीटेट एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दोस्तों ये सभी प्रश्न प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं, इसलिए आप लोग इन प्रश्नों को ध्यान से देखिए, क्योंकि ऐसे ही प्रश्न आपको सीटेट एग्जाम में जरूर देखने को मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न आपके सामने है, इसका आंसर आप लोग बताइए। इसमें पूछा गया है दोस्तों, डॉल्फिन के बारे में दिए गए ए बी सी कथनों पर विचार कीजिए और सही विकल्प का चयन कीजिए। तो तीन कथन आपको दिया गया है ए बी सी, आपको इसमें बताना है कौन सा सही है। पहला है, गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी के अलवण जल में डॉल्फिन पाई जाती है, क्या यह सही है? तो बिल्कुल सही है दोस्तों, गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी के फ्रेश वाटर में दोस्तों डॉल्फिन पाई जाती है, इसलिए आपका पहला ऑप्शन बिल्कुल सही है। दूसरा ऑप्शन है, डॉल्फिन अभ्यारण्य बिहार राज्य में स्थित है। बिल्कुल दोस्तों यह भी सही है, डॉल्फिन अभ्यारण्य आपका बिहार राज्य में स्थित है। कहाँ स्थित है दोस्तों? बिहार के भागलपुर जिले में विक्रमशिला गंगेटिक डॉल्फिन अभ्यारण्य स्थित है। क्या नाम है? विक्रमशिला गंगेटिक डॉल्फिन अभ्यारण्य। ठीक है, तो यह भी सही है दोस्तों। तीसरा ऑप्शन है, डॉल्फिन की उपस्थिति से जल की शुद्धता का पता चलता है। बिल्कुल दोस्तों, डॉल्फिन की उपस्थिति से जल की शुद्धता का पता चलता है। क्यों? क्योंकि डॉल्फिन केवल शुद्ध और मीठे पानी में ही जीवित रह सकता है। इसलिए दोस्तों यहाँ पे आपका तीनों ऑप्शन बिल्कुल राइट है, ए बी सी। तो ऑप्शन आपका कौन सा सही होगा इसमें? चौथा ऑप्शन आपका बिल्कुल राइट है यहाँ पे, ए बी सी। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। सभी प्रश्न आप लोग ध्यान से देखिए, ऐसे ही प्रश्न आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा। अगला प्रश्न है, बायोगैस अनिवार्य रूप से निम्न में से किन का मिश्रण है, आपको यह बताना है। मीथेन और नाइट्रोजन का, मीथेन और हाइड्रोजन का, मीथेन और हीलियम का, या मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड का। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, बायोगैस ये जो है मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड का मिश्रण होता है। बात करें मीथेन की मात्रा की दोस्तों, तो ये जो है 55 से लेकर 75% के बीच में पाई जाती है, और कार्बन डाइऑक्साइड की जो मात्रा है ये जो है 25 से लेकर 50% के बीच में पाई जाती है। इन दोनों का मिश्रण होता है दोस्तों बायोगैस। ठीक है, तो यहाँ पे चौथा ऑप्शन बिल्कुल राइट है। चलिए अगला प्रश्न आपके सामने है, ध्यान से इसे देखिए और इसका आंसर बताने का प्रयास करिए। संसाधन के बारे में कथन ए और बी पर विचार करें और सही उत्तर का चयन करें। कथन ए है दोस्तों, सभी संसाधनों का आर्थिक मूल्य होता है, क्या यह सही है? तो यह सही नहीं है दोस्तों। देखिए कुछ ऐसे संसाधन होते हैं जिनका आर्थिक मूल्य दोस्तों नहीं होता है, लेकिन उनका हमारे जीवन में महत्व होता है। तो पहला ऑप्शन तो आपका सही नहीं है। दूसरा है, समय और प्रौद्योगिकी दो महत्वपूर्ण कारक हैं जो पदार्थों को संसाधन में परिवर्तित कर सकते हैं। बिल्कुल सही है दोस्तों, समय और प्रौद्योगिकी ये महत्वपूर्ण कारक होते हैं जो पदार्थों को संसाधन में परिवर्तित कर सकते हैं। इसका मतलब ए ऑप्शन आपका गलत है और बी ऑप्शन आपका सही है। तो यहाँ पे आपका चौथा विकल्प बिल्कुल राइट है, ए गलत है परंतु बी सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखिए।
निम्न में से ऊर्जा के परंपरागत स्रोत के समूह की पहचान कीजिए। देखिए दोस्तों, ऊर्जा के परंपरागत स्रोत किसे कहते हैं? देखिए, ऊर्जा के परंपरागत स्रोत वे होते हैं जो लंबे समय से सामान्य उपयोग में लाए जा रहे हैं, जैसे कि खनिज तेल हो गया, प्राकृतिक गैस हो गया, ईंधन हो गया। ये जो है काफी लंबे समय से उपयोग में लाए जा रहे हैं, इसलिए आपका यहाँ पे चौथा ऑप्शन बिल्कुल राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, मिलान करने वाला है, आपको यहाँ पे मिलान करना है, तो ध्यान से आप लोग देखिए, वर्गीकरण का आधार और संसाधन के प्रकार से आपको मिलाना है। पहला है विकास व प्रयोग का स्तर, इसको आप किससे मिलाएंगे? इसे दोस्तों आप वास्तविक व और संभाव्य से मिलाएंगे। ये जो है वास्तविक और संभाव्य संसाधन के प्रकार है, तो पहला जो है पहले से ही मिलेगा, ए ऑप्शन को आप पहले से मिलाएंगे। दूसरा है उद्गम, उद्गम दोस्तों ये जो है जैव और अजैव होता है, दूसरा से आप इसको मिलाएंगे। वितरण की बात करें तो वितरण जो है ये सर्वव्यापक और स्थानिक होता है, तो यह तीसरे से इसका मिलान होगा। चौथा है दोस्तों आपका भंडार, भंडार जो है ये नवीकरणीय और अनवीकरणीय होता है, ठीक है, तो यहाँ पे चौथे से आपका मिलेगा। यहाँ पे सब मिलान किया गया है दोस्तों, ठीक है, पहले से ही, तो यहाँ पे कौन सा सही होगा आपको यह बताना है। तो आपका इसमें जो है कौन सा ऑप्शन सही होगा ध्यान से देख लीजिए। इसमें दोस्तों आपका चौथा ही ऑप्शन बिल्कुल राइट है, ठीक है, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा इसमें मिलाया गया है, इसलिए चौथा ही ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। पुरा स्थलों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सही है आपको यह बताना है। तो पुरा स्थल के संदर्भ में कौन सा सही है? पहला है वह स्थान जहां वस्तुओं के अवशेष मिलते हैं उसे हम पुरा स्थल कहते हैं, बिल्कुल यह सही है। ये केवल जमीन के ऊपर ही पाए जाते हैं, यह गलत है दोस्तों, जमीन के अंदर भी पाए जाते हैं, ऊपर भी पाए जाते हैं। ये केवल जमीन के अंदर ही पाए जाते हैं, यह भी गलत है। ये समुद्र और नदी के तल में कभी नहीं पाए जाते हैं, यह गलत है दोस्तों, कभी-कभी ये जो है समुद्र और नदी के तल में भी पाए जाते हैं। यहाँ पे दोस्तों आपका केवल ए ऑप्शन सही है, इसलिए आपका यहाँ पे चौथा ऑप्शन बिल्कुल राइट है, केवल ए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, हड़प्पा सभ्यता के लोग बनाते थे, क्या बनाते थे आपको यह बताना है। पहला है पत्थर की मुहरें, क्या पत्थर की मुहरें बनाते थे? तो बिल्कुल बनाते थे, पहला तो आपका बिल्कुल यहाँ पे सही है दोस्तों। और दूसरा क्या है इसको देखते हैं, पीले रंग से डिजाइन किए गए पात्र, क्या पीले रंग से डिजाइन किए गए पात्र बनाते थे? यह गलत है दोस्तों। कैसे बनाते थे? काले रंग से डिजाइन किए हुए लाल मिट्टी के बर्तन बनाते थे, तो बी वाला तो गलत है। लोहे से बनी तकलियां बनाते थे, क्या लोहे से बनी तकलियां बनाते थे? तो यह भी गलत है दोस्तों, लोहे से बनी तकलियां नहीं बनाते थे। किससे बनाते थे? तांबा, कांसा, इनका प्रयोग करते थे, ठीक है। और सोने से बने बर्तन बनाए जाते थे, यह भी सही है दोस्तों। तो तांबा, कांसा, सोने, चांदी, इनका प्रयोग करते थे हड़प्पा सभ्यता के लोग। तो यहाँ पे आपका ए और डी बिल्कुल सही है।
तो पहला ही ऑप्शन दोस्तों आपका यहाँ पे राइट है, ए और डी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने है, ध्यान से देखिए। एक महापाषाण कब्र में दो कंकालों के अवशेष थे, इन दोनों में से महिला के कंकाल का अनुमान लगाने हेतु देखना होगा। तो क्या देखना होगा आपको यह बताना है। क्या हड्डियों की संरचना से आप महिला के कंकाल को पहचान सकते हैं? तो बिल्कुल पहचान सकते हैं, पहला ऑप्शन आपका बिल्कुल यहाँ पे राइट है दोस्तों, ठीक है। दूसरा आप देखते हैं, कंकालों के साथ मिले आभूषण, क्या कंकालों के साथ आभूषण से आप पहचान पाएंगे? तो यह गलत है दोस्तों, क्योंकि पुरुष भी आभूषण पहनते थे जो है, इसलिए आपका यहाँ पे जो है बी ऑप्शन बिल्कुल गलत है। इससे आप यह नहीं बता सकते कि महिला के कंकाल हैं या पुरुष के हैं आभूषणों से, ठीक है। कंकालों के आकार से भी दोस्तों आप नहीं बता सकते, ठीक है। और कंकालों के साथ मिले खाना पकाने के बर्तन से भी आप नहीं बता सकते। तो यहाँ पे आपका क्या सही है दोस्तों? यहाँ पे आपका केवल ए ऑप्शन बिल्कुल यहाँ पे सही है। हड्डियों की संरचना से आप बता सकते हैं कि यह महिला का कंकाल है या नहीं, ठीक है। तो केवल ए ऑप्शन आपका यहाँ पे सही है। चौथा ऑप्शन आप यहाँ पे देखिए केवल ए। चलिए अगला प्रश्न अब देखेंगे, ध्यान से आप लोग देखते चलिए सभी प्रश्न। प्रारंभिक काल से शुरू करके आरोही क्रम में निम्नलिखित को सजाएं। पहला है देखिए वेदों की रचना की शुरुआत, इसका समय क्या है? इसका समय दोस्तों लगभग 3500 साल पहले है। महापाषाणों के निर्माण की शुरुआत की बात करें, इसका समय दोस्तों लगभग 3000 साल पहले है। इनाम गांव में कृषकों का निवास, इसका समय दोस्तों 2700 साल पहले है, ठीक है। और चरक के समय की बात करें तो लगभग 2000 साल पहले। तो यहाँ पे दोस्तों आपका ए बी सी डी क्रम यही सही है, इसलिए आपका यहाँ पे चौथा option A B C D बिल्कुल सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे। ध्यान से प्रश्न देखिए, हाल के काल से शुरू करके, हाल के काल से शुरू करके अवरोही क्रम मतलब कि उल्टा क्रम में निम्नलिखित को सजाना है। यहाँ पे आपको उल्टा क्रम में सजाना है। तो देखिए ध्यान से इसको आप लोग, इसमें देखिए लोहे के प्रयोग में बढ़ोतरी, नगर आहत सिक्के और उपमहाद्वीप में लोहे के प्रयोग की शुरुआत और अरिकामेडु पत्तन में बसना और संगम साहित्य की रचना की शुरुआत। तो सबसे पहले क्या होगा क्रम आपको बताना है। सबसे पहले दोस्तों आपका यहाँ पे होगा अरिकामेडु पत्तन में बसना। क्या होगा? अरिकामेडु पत्तन में बसना। इसका समय जो है दोस्तों ये 2200 से लेकर के 1900 साल पहले, कितना है? 2200 से लेकर के 1900 साल पहले ये जो है अरिकामेडु पत्तन में बसना। तो पहला क्रम आपका जो है सी हो जाएगा, ठीक है। और दूसरा है आपका दोस्तों संगम साहित्य की रचना की शुरुआत। संगम साहित्य की रचना की शुरुआत दोस्तों ये जो है 2300 साल पहले है। ये जो है आपका दूसरे नंबर पर क्रम आएगा इसका, ठीक है। तीसरे नंबर पर दोस्तों आपका क्या आएगा? तीसरे नंबर पर आपका आएगा लोहे के प्रयोग में बढ़ोतरी, नगर आहत सिक्के, इसका समय दोस्तों क्या है? 2500 वर्ष पहले, लगभग 2500 वर्ष पहले, ठीक है। और इसके बाद जो है उपमहाद्वीप में लोहे के प्रयोग की शुरुआत, ये जो है चौथे नंबर पर क्रम आएगा इसका दोस्तों। इसका समय क्या है? लगभग 3000 साल पहले। तो यहाँ पर दोस्तों आपका क्रम क्या हो जाएगा? सी डी ए बी, क्या हो जाएगा? सी डी ए बी। तो दूसरा ऑप्शन आपका यहाँ पे बिल्कुल राइट है, सी डी ए बी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न अब देखेंगे। ध्यान से आप लोग सभी प्रश्नों को देखिए, ऐसे ही प्रश्न आपको मिलेगा सीटेट एग्जाम में, सोशल साइंस में, सामाजिक विज्ञान में दोस्तों ऐसे ही प्रश्न आपको मिलेगा। कथन यह है, चोल मंदिर धार्मिक, सामाजिक एवं सांस्कृतिक जीवन के केंद्र थे, क्या यह सही है? तो बिल्कुल सही है दोस्तों, चोल मंदिर जो थे ये जो है धार्मिक, सामाजिक एवं सांस्कृतिक जीवन के केंद्र थे, तो पहला तो बिल्कुल सही है। दूसरा है, चोल कांस्य प्रतिमाएं देवी और देवताओं की थी, कुछ प्रतिमाएं भक्तों की थी, यह भी बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे ए और बी दोनों सही है दोस्तों, लेकिन ए का जो है स्पष्टीकरण बी नहीं है, ए का स्पष्टीकरण बी नहीं है, इसलिए आपका यहाँ पे क्या सही हो जाएगा? तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा, ए बी दोनों सही है किंतु ए का स्पष्टीकरण बी नहीं है। चलिए अगला प्रश्न है, दिल्ली के सुल्तानों के समय तवारीख के लेखकों ने जन्मसिद्ध अधिकार और लिंगभेद पर आधारित आदर्श समाज व्यवस्था बनाए रखने की सलाह दी, क्या यह कथन सही है? आपको यह बताना है। तो बिल्कुल यह सही है दोस्तों, दिल्ली के सुल्तानों के समय तवारीख के जो लेखक थे ये जो है जन्मसिद्ध अधिकार, लिंग भेद पर आधारित आदर्श समाज व्यवस्था बनाए रखने की सलाह देते थे। और पहला तो सही है। दूसरा है, उनके विचारों से सारे लोग सहमत थे, सारे लोग दोस्तों सहमत नहीं थे, कुछ लोग असहमत भी थे, इसलिए यहाँ पे आपका बी ऑप्शन गलत है, ए ही सही है, आपका बी गलत है। तो यहाँ पे कौन सा विकल्प सही होगा आप लोग देखिए, यहाँ पे आपका चौथा विकल्प सही है, ए सही है किंतु बी गलत है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, ध्यान से आप लोग देखिए, रजिया ने अपने अभिलेखों में अपना नाम पुरुषों जैसा लिखकर अपने पुरुष होने का भ्रम पैदा किया, क्या यह सही है? यह बिल्कुल भी सही नहीं है दोस्तों। रजिया ने क्या किया था? रजिया ने दोस्तों अपने अभिलेखों में यह अंकित करवाया था कि वह इल्तुतमिश की बेटी है, ठीक है। क्या अंकित करवाया था? वह अंकित करवाया था कि वह इल्तुतमिश की बेटी है, ठीक है। तो ये पुरुष होने का भ्रम किसने करवाया था? ये जो है दोस्तों काकतीय वंश की रानी थी रुद्रमा देवी, इन्होंने जो है अपने अभिलेखों में अपना नाम पुरुष जैसा लिख, लिखवाकर जो है अपने पुरुष होने का भ्रम पैदा किया था। तो यहाँ पे पहला आपका गलत है। दूसरा है, तवारीख के लेखकों ने सामाजिक तथा लिंगभेद को आधार बनाकर यह तर्क दिया कि पुरुष स्त्रियों की तुलना में श्रेष्ठ होते हैं, यह बिल्कुल सही है दोस्तों। ऐसा जो है तवारीख के लेखकों ने सामाजिक और लिंग भेद को आधार बनाकर तर्क दिया था। तो यहाँ पे बी ऑप्शन आपका सही है, ए गलत है दोस्तों किंतु बी सही है। यहाँ पे पहला ही ऑप्शन आपका सही है, ए गलत है किंतु बी सही है। चलिए अगला प्रश्न है, ध्यान से देखिए सभी प्रश्नों को आप लोग।
अकबर, जहांगीर और शाहजहां ने सुलह ए कुल यानी सर्वत्र शांति के विचार को शासन का सिद्धांत बनाया, क्या यह सही है? आपको यह बताना है। तो बिल्कुल सही है दोस्तों, इन्होंने सर्वत्र शांति के विचार के सिद्धांत को अपनाया और विभिन्न धर्मों से जुड़े हुए व्यक्तियों के साथ विचार विमर्श से अकबर की समझ बनी, जो कि विद्वान धार्मिक रीति और मतांधता पर बल देते हैं, वे अक्सर कट्टर होते हैं। यह भी बिल्कुल सही है दोस्तों। यहाँ पे आपका ए और बी दोनों ऑप्शन सही है। यहाँ पे जो है अकबर, जहांगीर और शाहजहां ने सुलह ए कुल मतलब कि सर्वत्र शांति के विचार को शासन का सिद्धांत बनाया था, यह भी आपका सही है। तो ए और बी यहाँ पे आपका दोनों सही है दोस्तों। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा? आपका सही हो जाएगा दूसरा ऑप्शन। देखिए ए और बी दोनों सही है और ए का कारण बी है भी, ठीक है। तो दूसरा ऑप्शन आपका यहाँ पे बिल्कुल राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखेंगे अब। दिल्ली के सुल्तानों और मुगलों के काल में श्रेणीबद्ध समाज ज्यादा सरल हो गया, क्या यह सही है? तो यहाँ पे दोस्तों आपको कथन और कारण से ज्यादा प्रश्न देखने को मिल रहा है और प्रीवियस ईयर में ऐसे ही प्रश्न पूछे गए थे, तो ध्यान से आप लोग इनको देखते चलिए। तो इसमें आप लोग देखिए, दिल्ली के सुल्तान और मुगलों में के काल में श्रेणीबद्ध समाज ज्यादा सरल हो गया था, यह गलत है दोस्तों। श्रेणीबद्ध समाज जो था वह जटिल हो गया था, सरल नहीं हो गया था सुल्तान और मुगलों के काल में, ठीक है। तो यहाँ पे पहला तो गलत है। जनजातीय समाज कई असमान वर्गों में विभाजित नहीं था, क्या यह सही है? तो यहाँ पे दोस्तों देखिए बी जो है आपका बिल्कुल ये सही है। जनजातीय समाज जो था ये जो है कई असमान वर्गों में बिल्कुल भी विभाजित नहीं था, ठीक है। तो यहाँ पे ए आपका गलत है लेकिन बी आपका यहाँ पे सही है, तो पहला ही ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट है। चलिए, बहादुर शाह जफर ने मुखियाओं और शासकों को चिट्ठी लिखकर अंग्रेजों से लड़ने के लिए भारतीय राज्यों का एक संघ बनाने का आह्वान किया, यह बिल्कुल सही है दोस्तों। पहला ऑप्शन अठारह सौ सत्तावन में बहादुर शाह जफर ने मुखियाओं और शासकों को चिट्ठी लिखकर अंग्रेजों से लड़ने के लिए भारतीय राज्यों का एक संघ बनाने का आह्वान किया था। दूसरा है, बहादुर शाह जफर ने के अठारह सौ सत्तावन के बगावत को अपना समर्थन देने के फैसले ने स्थिति रातों रात पीड़ित बगावतियों के पक्ष में बदल दी, क्या यह सही है दोस्तों? तो यहाँ पे जो है बी ऑप्शन भी आपका बिल्कुल सही है। बहादुर शाह जफर के अठारह सौ सत्तावन के बगावत को अपना समर्थन देने के फैसले ने स्थिति रातों रात पीड़ित बगावतियों के पक्ष में बदल दिया था। तो यहाँ पे दोस्तों आपका ए और बी दोनों सही है और ए ने बी को सुनिश्चित भी किया है। यहाँ पे दूसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, औपनिवेशिक काल के दौरान महिलाएं जाति एवं सुधार के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प गलत है, आपको यह बताना है। तो यहाँ पे आप लोग ध्यान से देखिए, प्राचीन ग्रंथों के ज्ञान से सुधारकों को नए कानून बनवाने में मदद मिली, यह तो सही है दोस्तों। आपको बताना है कौन सा गलत है। विद्यासागर ने विधवा विवाह का सुझाव दिया था, तो बिल्कुल दिया था। प्रार्थना समाज में केवल हिंदू धर्म ग्रंथों पर विचार विमर्श किया, यह बिल्कुल गलत है दोस्तों। यही आपको बताना था कौन सा गलत है। देखिए दोस्तों, प्रार्थना समाज की बात करें तो प्रार्थना समाज इसकी स्थापना जो है अठारह सौ सड़सठ में हुई थी। इसका उद्देश्य था दोस्तों कि स्त्री शिक्षा, बाल विवाह और जाति प्रथा का जो है विरोध किया जाए, ठीक है। तो और स्त्री शिक्षा को बढ़ावा दिया जाए, बाल विवाह को रोका जाए और जाति पाति प्रथा जो है जो है जाति पाति प्रथा इसका जो है विरोध किया जाए। तो यहाँ पे आपका तीसरा ऑप्शन सही है। यहाँ पे आपको बताना था कौन सा गलत है, तो तीसरा ही आपका यहाँ पे गलत है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, तेलंगाना राज्य पहले भारत के किस राज्य का हिस्सा था? तो आप लोग बताइए किसका था? कर्नाटक, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश। देखिए दोस्तों, ये जो है आंध्र प्रदेश का हिस्सा था। तेलंगाना राज्य जो है भारत के पहले आंध्र प्रदेश राज्य का हिस्सा था तेलंगाना। इसका, इसके जो है गठन की बात करें दोस्तों तो 2 जून 2014 को इसका गठन हुआ था। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखेंगे अब। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर ध्यान दें और लोकतंत्र में संचार माध्यम की सही भूमिका का चयन करें। तो संचार माध्यम की सही भूमिका का चयन आपको करना है। इसे समाचार के माध्यम से नागरिकों को सूचना पहुंचानी चाहिए। क्या यह संचार माध्यम के बारे में सही है? तो बिल्कुल सही है। इसे जो है संचार माध्यम के से नागरिकों को सूचना पहुंचानी चाहिए। इसे विज्ञापक के दृष्टिकोण को समाचार कार्यक्रमों के माध्यम से देनी चाहिए। तो विज्ञापक के दृष्टिकोण को समाचार कार्यक्रमों के माध्यम से नहीं देनी चाहिए, यह इसकी सही भूमिका नहीं है। इसे हर दृष्टिकोण की चर्चा करनी चाहिए, बिल्कुल सही है, हर दृष्टिकोण की चर्चा करनी चाहिए। तो यहाँ पे दोस्तों आपका क्या सही है? यहाँ पे ए और सी दोनों ऑप्शन आपका यहाँ पे सही है। तो विकल्प आपका यहाँ पे दूसरा बिल्कुल राइट है, ए और सी। चलिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विज्ञापन रूढ़िवादी चित्रण का उदाहरण नहीं है? आपको यह बताना है। पहला है, चाय के विज्ञापन में एक मां का सुबह चाय बनाना, यह तो रूढ़िवादी उदाहरण है दोस्तों, इसलिए आपका यह गलत है। लिपस्टिक के विज्ञापन में एक महिला का मेकअप करना, यह भी रूढ़िवादी उदाहरण है। गाड़ी के विज्ञापन में एक महिला को पति द्वारा ऑफिस छोड़ा जाना, यह भी रूढ़िवादी उदाहरण है। कौन सा नहीं है? स्पोर्ट्स जूते के विज्ञापन में एक लड़की फुटबॉल खेलती है, यह जो है दोस्तों रूढ़िवादी उदाहरण बिल्कुल नहीं है। तो यहाँ पे आपका चौथा ऑप्शन सही है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न अब हम देखेंगे। ध्यान से आप प्रश्नों को देखते चलिए। दिए गए लक्षणों ए और बी के आधार पर महाद्वीप की पहचान करिए। तो महाद्वीप की पहचान करना है। यह विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप है जो पूरी तरह से दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है। तो कौन सा महाद्वीप है आपको बताना है। इसे द्वीपीय महाद्वीप भी कहा जाता है। कौन सा है दोस्तों आप लोग बताइए। देखिए दोस्तों आपका यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया पहला ही ऑप्शन सही है। ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप दोस्तों विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप है और यह दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है और इसे दोस्तों द्वीपीय महाद्वीप भी कहा जाता है। तो इसके बारे में ये जानकारी आप लोग याद रखिएगा। यहाँ पे आपका पहला ही ऑप्शन बिल्कुल सही है। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे, ध्यान से देखते चलिए। सौर मंडल में हम जैसे जैसे सूर्य से दूर जाते हैं, तो यहाँ पे आपको बताना है कौन सा सही है। ग्रहों द्वारा सूर्य के चारों ओर एक परिक्रमण करने की अवधि घटती जाती है, तो यह गलत है दोस्तों, घटती नहीं है। ग्रहों का आकार क्रमशः घटता जाता है, क्रमशः घटता नहीं है। सूर्य के बहुत नजदीक के ग्रह गैस और तरल पदार्थों से बने होते हैं और सूर्य से बहुत दूर स्थित ग्रह चट्टानों से बने होते हैं, यह भी कथन सही नहीं है। ग्रहों द्वारा सूर्य के चारों ओर एक परिक्रमण करने की अवधि बढ़ती जाती है, बिल्कुल सही है दोस्तों। जैसे जैसे हम सूर्य सौर मंडल में हम सूर्य से दूर जाते हैं, वैसे वैसे ग्रहों द्वारा सूर्य के चारों ओर एक परिक्रमण करने की अवधि क्या होती है, बढ़ती जाती है। यहाँ पे आपका चौथा ऑप्शन बिल्कुल राइट है। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे। कल्पना करें यदि पृथ्वी अपने कक्षीय समतल की ओर नहीं झुकी होती तो क्या होता, तो यहाँ पे आपको यह बताना है। चलिए देखिए, प्रदीप्त वृत्त और देशांतर रेखाएं एक दूसरे से मिल जाती। बिल्कुल दोस्तों, अगर जो है पृथ्वी अपने कक्षीय समतल की ओर नहीं झुकी होती तो प्रदीप्त वृत्त और देशांतर रेखाएं एक दूसरे से मिल जाती। पहला तो सही है। प्रदीप्त वृत्त अक्षांशीय रेखाएं एक दूसरे से मिल जाती, यह गलत है, अक्षांशीय रेखाएं नहीं मिलती, देशांतर रेखाएं मिल जाती। किसी क्षेत्र विशेष में कोई मौसमी परिवर्तन नहीं होता, क्या यह सही है? तो बिल्कुल सही है दोस्तों, किसी क्षेत्र में विशेष में कोई मौसमी परिवर्तन नहीं होता अगर जो है पृथ्वी अपने कक्षीय समतल की ओर नहीं झुकती तो, ठीक है। किसी क्षेत्र विशेष में ज्यादा मौसमी परिवर्तन होता है, यह भी गलत है। यहाँ पे दोस्तों आपका क्या सही है, ए और सी ही आपका यहाँ पे सही है। तो यहाँ पे चौथा ऑप्शन आप देखेंगे, ए और सी आपका बिल्कुल सही है। चलिए अगला प्रश्न है, भारत में शरद ऋतु के संबंध में कथन ए और बी पर, ए बी और सी पर विचार कीजिए और सही विकल्प का चयन कीजिए। सही विकल्प का चयन आपको करना है। यहाँ पे देखिए दोस्तों, इस मौसम को दक्षिण पश्चिम मानसून के नाम से जाना जाता है, यह गलत है दोस्तों। शरद ऋतु के जो शरद ऋतु का जो मौसम है उसे जो है दक्षिण पश्चिम मानसून के नाम से नहीं जाना जाता। इस मौसम में पवन बंगाल की खाड़ी तथा अरब सागर से स्थल की ओर बहती है, यह भी गलत है दोस्तों। शरद ऋतु में जो पवन है वह स्थल भागों से लौटकर बंगाल की खाड़ी की ओर बहती है, यह सही है। दूसरा ऑप्शन यहाँ पे गलत है। यह मौसम मानसून के आने तथा आगे बढ़ने का मौसम है, यह भी दोस्तों आपका गलत है, ठीक है। क्या होता है, यह मानसून के लौटने का मौसम होता है दोस्तों, और इस दौरान जो है तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश में वर्षा भी होती है शरद ऋतु में। तो यहाँ पे दोस्तों ए बी सी तीनों ही आपका गलत है। तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन सही है आप देखिए, यहाँ पे तीसरा ऑप्शन आपका सही है, ए बी सी सभी गलत है। चलिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी नदियां सुंदरवन डेल्टा का निर्माण करती हैं? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, देखिए, नर्मदा एवं ताप्ती, महानदी एवं गोदावरी, कृष्णा एवं कावेरी, गंगा एवं ब्रह्मपुत्र। याद रखिएगा दोस्तों, सुंदरवन डेल्टा का निर्माण जो है गंगा एवं ब्रह्मपुत्र नदियां करती हैं। ठीक है, ध्यान रखिएगा दोस्तों, गंगा एवं ब्रह्मपुत्र नदियां जो है ये जो है बंगाल की खाड़ी में गिरने से पहले एक विशाल डेल्टा का निर्माण करती हैं। क्या निर्माण करती हैं? एक विशाल डेल्टा का निर्माण करती हैं, जिसे हम क्या कहते हैं? डेल्टा, जिसे हम जो है सुंदरवन डेल्टा कहते हैं। क्या कहते हैं? सुंदरवन डेल्टा कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, दिए गए लक्षणों ए और बी के आधार पर वायुमंडलीय परत की पहचान करिए। अंतरिक्ष से प्रवेश करने वाले उल्कापिंड इस परत में आने पर जल जाते हैं। किस परत में जल जाते हैं दोस्तों? आपको याद है ना, मध्यमंडल में आने पर जल जाते हैं। इस परत में बढ़ती ऊंचाई के साथ तापमान घटता है, यह भी सही है। तो ए और बी सही है। और ये जो है किस मंडल में होता है? ये जो है मध्य मंडल में होता है। ठीक है, तो यहाँ पे दोस्तों आपका कौन सा सही हो जाएगा? यहाँ पे आपका जो है दूसरा विकल्प बिल्कुल सही हो जाएगा, मध्यमंडल। मध्यमंडल दोस्तों ये तीसरी परत होती है। इसके, इसका जो ऊंचाई क्षेत्र है ये जो है लगभग 80 किलोमीटर तक फैला हुआ है। ठीक है, और ये समताप मंडल के ठीक ऊपर स्थित है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, आतपन का संबंध है किससे है इसका संबंध? मौसमी पवनों के साथ, सूर्य ऊर्जा के साथ, या बहिर्मंडल या वायुदाब के साथ? आतपन का संबंध दोस्तों सूर्य ऊर्जा के साथ है, इसको याद रखिएगा। किसके साथ है? सूर्य ऊर्जा के साथ इसका संबंध है। पृथ्वी को दोस्तों प्राप्त होने वाली जो सूर्य की ऊर्जा होती है उसे आतपन या सूर्यतप कहा जाता है। तो यहाँ पे आपका दूसरा ऑप्शन बिल्कुल राइट है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। दो प्रश्न और बचे हुए दोस्तों, आप लोग ध्यान से इनको देखिए। शंकुधारी वन, इसको आप किससे मिलाएंगे? दोस्तों देखिए, शंकुधारी वन को आप जो है नरम काष्ठ वाले सदाबहार वृक्षों से मिलाएंगे। ठीक है, सही मिलान करना है दोस्तों आपको यहाँ पर। तो शंकुधारी वन नरम काष्ठ वाले सदाबहार वृक्षों से मिलाएंगे। भूमध्य सागरीय वनस्पति को दोस्तों दोस्तों आप जो है किससे मिलाएंगे? इसको आप जो है चौथे ऑप्शन से मिलाएंगे, महाद्वीपों का पश्चिमी एवं दक्षिणी पश्चिमी किनारा, ये जो है भूमध्य सागरीय वनस्पति को आप इससे मिलान करेंगे। ठीक है, और इसके बाद जो है आपका उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन है, तो इसे आप जो है दृढ़ काष्ठ वाले वृक्ष से मिलाएंगे, क्योंकि ये जो है उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन दृढ़ काष्ठ वाले वृक्ष होते हैं। और अगला है आपका शीतोष्ण सदाबहार वन। शीतोष्ण सदाबहार वन दोस्तों इसको हम महाद्वीपों का पूर्वी किनारा से मिलाएंगे। किससे मिलाएंगे? महाद्वीपों के पूर्वी किनारा से मिलाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पे आपका क्या सही हो जाएगा, आप लोग ध्यान से देख लीजिए मिलाने वाला। यहाँ पे आपका जो है विकल्प जो है यहाँ पे दोस्तों आपका पहला ही बिल्कुल सही है, तीसरा चौथा दूसरा पहला। ठीक है, यहाँ पे पहला ऑप्शन आपका सही है। लास्ट प्रश्न है, आप लोग इसे ध्यान से देख लीजिए। दिए गए दोनों कथनों पर ध्यान दें और उचित विकल्प का चयन करें।
सहारा रेगिस्तान एक समय में पूर्णतया हरा भरा मैदान था, क्या यह सही है? दोस्तों यह बिल्कुल सही है, सहारा रेगिस्तान एक समय पूर्णतया हरा भरा मैदान था, ठीक है, लेकिन जो है जलवायु परिवर्तन ने इसे अब जो है बहुत गर्म और शुष्क प्रदेश में बदल दिया है दोस्तों। सहारा की गुफाओं से प्राप्त चित्र नदियां, मगर, हाथी, शेर, पशु तथा बकरियां दर्शाते हैं, तो बिल्कुल दर्शाते हैं दोस्तों, यह भी आपका यहाँ पे सही है। ए और बी दोनों कथन यहाँ पे सही है दोस्तों। देखिए सहारा रेगिस्तान दोस्तों ये विश्व का जो है सबसे बड़ा रेगिस्तान है, तो यहाँ पे आपका दूसरा ऑप्शन बिल्कुल सही है, ए और बी दोनों सही है। इस प्रकार से दोस्तों आपका यहाँ पे तीस प्रश्न पूरा कंप्लीट हो गया। वीडियो को हम यहीं पर समाप्त करेंगे। अब हम आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। वीडियो आपको कैसा लगा आप लोग कमेंट में जरूर बताइए। अच्छा लगा है तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करिए। हम मिलेंगे अब आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।